नमस्कार दोस्तों क्लास सेवन्त महाराश्ट टेड़ बोर्ड मैथेमाटिक्स चप्टर नॉम्बर एट अलजेब्रिक एक्स्प्रेशन्स एंड ऑपरेशन्स वन्दे तो चप्टर शुरू करने से पहले आप सभी को रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें शेर करें और बेल आइकाउन प्रेस करें जिससे कि आपको आने वाले वीडियोज के नॉटिपिकेशन्स मिल जाएं जो भी आपके फ्रेंड्स हैं उनको वाटसप पे इंस्टाग्राम पे या फेस्बुक पे कहीं पे भी आप मेरे वीडियोज जो हैं वो शेर कर सकते हैं अगर आपको अच्छे लग रहे हैं तो जरूर उन्हें शेर करें तो जो अलजेब्रिक एक्सप्रेशन्स और अप्रेशन्स वान देम यह चाप्टर है उसमें सबसे पहले हमें मालू होना चाहिए कॉंस्टन्ट क्या होता है कुछ हम बेसिक टर्म्स लेंगे फिर उसके बाद जो अक्टियल चाप्टर की कंटेंट्स हैं वो हम पढ़ेंगे कॉंस्टन्ट क्या होता है देखे कि ऐसा सिंबॉल जिसकी वैल्यू चेंज नहीं होती जिसी की नंबर्स है 4, 5, 7, 8, minus 10, minus 3 by 8 जो भी नंबर्स है उनकी वैल्यू चेंज नहीं होती तो वो होते हैं कॉंस्टन्ट्स तो कॉंस्टन्ट की डेफिनेशन यह हो गई शिंबॉल्स whose value does not change और हम ऐसा कह सकते हैं the symbols whose value remains same for example ऐसे symbols जैसे minus 2, minus 3, 4, 8, 7 by 10 अब 7 by 10 की value change नहीं होगी 8 की भी नहीं होगी अगर 4 ऐसा symbol दिया गया है तो इसकी value हम 4 यह लेंगे अब जिनकी value change हो सकती है तो ऐसे कौन है तो उन्हें हम कहते हैं variables ऐसे symbol जिनकी value change हो सकती है the symbols whose value may changes for example x, y, z अब x, y, z यह जो हैं alphabets उन्हें हम variables कहते हैं algebra में अब देखें minus 2 का minus 2 की जो value है वो change नहीं हो लेकिन x की जो value है वो change हो सकती है 1, 2, 3, 4 हम कुछ भी x के जगह पे लिख सकते हैं तो ऐसे symbols यह symbols के जगह हम यह भी लिख सकते हैं alphabets ऐसे alphabets जिनकी value change हो सकती है अब जो next point आता है वो है algebraic expressions तो algebraic expressions क्या होते हैं combination of constant variables plus minus multiplication and division is called algebraic expressions combination of constants, variables with operations like addition, subtraction, multiplication and division is called algebraic expression for example, हम यहाँ पे लेंगे तो example है देखिए 3xy minus 2x square plus 1 by 3 x raise to power 1 by 2 तो यह हुआ algebraic expression क्योंकि यहाँ पे देखिए constant भी है 3, 2, 1 by 3 constants भी है variables भी है x, y, x, x और minus plus और यहाँ पे multiplication भी है 1 by 3 into x raise to power 1 by 2 यहाँ पे भी 2 और x square में कुछ भी sign नहीं होता है मतलब यहाँ पे multiplication होता है तो 3xyz में भी multiplication है तो multiplication, division, addition, subtraction इन में से कोई symbol हो भी सकते हैं या नहीं भी हो सकते हैं operations कुछ operations होंगे, कुछ नहीं होंगे लेकिन इन सभी के combination चाहे कैसी भी combination हो उन्हें हम algebraic expressions कहते हैं तो हमने यहाँ पे 3 algebraic expressions के example लिये हैं फिर्स्ट है 3m यहन सेकेंड है minus 8y square और थर्ड algebraic expression है minus 5x plus 2y plus 3z तो यह तीनों भी algebraic expressions हैं अब algebraic expression में नेक्स्ट जो point आता है नेक्स्ट यह है term term क्या होती है term होती है the part of the algebraic expression between plus and minus और plus और minus plus और minus इन दोनों बीच के sign में या plus plus के बीच में या minus minus दो sign minus हो तो उनके बीच में जो भी part आता है उससे हम कहते है term यहाँ पे 5x, 2y, 3z यहाँ पे 3 terms है अब इसमें एक ही term है इस algebraic expression में यहाँ पे भी एक ही term है तो हमने यहाँ पे लिखा है term part of algebraic expression between plus और minus plus और minus के बीच में जो भी part रहेगा उसे हम कहेंगे terms और term में दो part होते हैं एक होता है coefficient part जो भी number होते हैं उन्हें हम कहते हैं coefficient और दूसरा part जो होता है वो होता है variable part अभी समझो 3x square minus 2xy plus 5y square अब यहाँ पे तीन terms है minus plus के बीच में plus minus के बीच में और यहाँ पे एक last term तो 1, 2, 3 त्री terms हैं हर एक term में हम देखेंगे तो 3 constant जो part है उसे हम कहते हैं coefficient और यह स्क्वेर जो part है वो है variable तो minus 2xy यहाँ पे minus 2 जो है वो coefficient हुआ और यह स्क्वेर जो है वो variable part हुआ plus 5y square में 5 coefficient part हुआ y square variable part हुआ next जो part है वो है like and unlike terms अब like term क्या होता है जिस भी terms में जिन्हे terms में variable part सेम होता है कि suppose 3x square और 5x square x square x square variable part सेम है तो इन्हें हम कहेंगे like terms 3xy minus 8x square y अब यहाँ पे xy है लेकिन variable part यहाँ पे भी xy ही होना चाहिए था x square y हुआ तो यह unlike terms होंगे जहाँ पे variable part जो है वो सेम नहीं है तो अगर variable part सेम है तो उन्हें हम कहेंगे like terms variable part सेम नहीं है तो उन्हें हम कहेंगे unlike terms नेक्स्ट जो point है वो है types of algebraic expressions तो algebraic expressions के number of terms regarding number of terms कितने हैं उसके हिसाब से तीन यहाँ पे types हैं फर्स्ट है monomial second binomial और third trinomial जहाँ जिस algebraic expression में एक ही term होता है single term या only one term जहाँ पे होती है उसे हम कहते है monomial for example एक हम example लेंगे तो 3xyz minus 4 x square y या minus 3 plus 5 यह सभी जो हैं वो monomial है एक ही term एक term एक term एक term binomial में two terms exactly two terms अगर होंगी तो वहाँ पे उसे हम कहेंगे binomial for example example है suppose x plus y a minus b 2xy minus 3 z square तो यह हो गए 1 2 3 तीन एक्जमपल हमने ले लिए हैं binomial के देखिए first example में x plus y दो term हैं यहाँ पे यहाँ पे plus से दोनों पर divide हो चुके हैं minus से 2 पर divide दो terms minus से 2 पर divide दो terms तो यह सब यह सबी binomials हैं तो यह सबी binomials हैं trinomials में तीन टर्म होते हैं तो हमें यहाँ पे लिखेंगे त्री टर्म्स for example example है x plus y plus z simple एक example दूसरा example minus 2a plus 3b minus 7z कुछ भी ले सकते हैं a, b, c, d, x, y, z variables constant हो और plus minus multiplication इनका combination हो तो वो algebraic expression होगा trinomials में 1, 2, 3 terms 1, 2, 3, 3 terms अगर 3 terms से ज़्यादा terms हैं तो उन्हें हम कहेंगे polynomials तो अलग कि polynomial एक भी term है तो भी हम उसे polynomial कहते हैं दो भी terms हैं तो भी वो polynomial होता है polynomial की एक अलग definition है लेकिन यहाँ पे हम इतना ही समझेंगे कि 3 से ज़्यादा terms हैं तो उसे हम simply polynomials कहेंगे तो suppose a square plus 3a square b plus 4a b square minus 7a b plus 8 तो यहाँ पे 1, 2, 3, 4, 5 terms हैं तो यह होगा polynomial practice set 32 question है देखे classify the following algebraic expressions as monomials, binomials, trinomials और polynomials तो जो नीचे दिये गए polynomials sorry algebraic expressions है उनकी type हमें लिखनी है तो फर्स्ट जो है example दिखी 7x तो 7x जो है यहाँ पे एक ही term है तो यह होगा monomial 5y minus 7z minus 3 divide हुए हुए यहाँ पे 2 term है तो इसे हम कहेंगे binomial 3x cube minus 5x square minus 11 3x cube यही एक term दूसरी और यह तिसरी तीनों भी term मतलब minus से divide हो चुके हैं minus minus 7 से तो 1, 2, 3 3 terms हैं तो इसे हम कहेंगे trinomial 1 minus 80 minus 7x square minus 7a cube तो यहाँ पे एक term 2, 3, 4 3 से ज़्यादा terms हैं तो उसे हम simply कहेंगे polynomial 5 of minus 3 दो terms हैं तो यह होगा binomial अब next a सिर्फ a एक variable दिया गया है a तो a की term यहाँ पे हैं तो यह होगा monomial 4 यह भी monomial होगा 3y square minus 7y plus 5 1, 2, 3 तीन terms हैं तो यह होगा trinomial तो यहाँ पे practice it 32 समाप्त हो चुका है तो इस वीडियो में इतना ही आगे का जो वीडियो होगा उसमें हम addition and subtraction of algebraic expressions यह point cover करेंगे और practice it 32 के questions भी हम solve करेंगे तो ठीक है थैंक्यू दोस्तों आपको वीडियो देखने के लिए बाद बाद दनिवाट करेंगे बाद दनिवाट